अक्सर कहा जाता है कि पितृदोष के लिए अमावस्या पर पूजा करने का विशेष महत्व है, लेकिन अमावस्या पर क्या किया जाए और कैसे किया जाए यह स्पष्ट रूप से कोई नहीं बताता है। आइए आज जानते हैं कि अमावस्या पर ऐसे कौन से उपाय, ऐसा कौन सा कार्य करें जिससे हमारे पितृ प्रसन्न हो, शांत रहे और हमें शुभ आशीष प्रदान करें। जैसे कि आप सभी को पता है कि इस बार जो चैत्री अमावस्या है वो पड़ रही है इकतीस मार्च को, और ये जो अमावस्या है ये नवरात्रि के पहले पड़ने वाली अमावस्या है। तो इसमें अगर आप अपने पितरों के लिए कुछ उनको खुश करने के लिए, उनको प्रसन्न करने के लिए अगर कुछ विशेष उपाय करते हैं तो आपके कार्य है ना वो सिद्ध होते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कौन से ऐसे उपाय हैं। प्रत्येक अमावस्या के दिन अपने पितरों का ध्यान करते हुए पीपल के पेड़ पर कच्ची लस्सी, यानी कि बिना दूध को उबाले गर्म करें, आप उसका दही जमाएं और उसकी लस्सी बनाएं। थोड़ा गंगा जल, काले तिल, चीनी, चावल, जल और पुष्प अर्पित करें और ओम पितृभ्याय नमः मंत्र का उच्चारण करें। ये उपाय करने से आपके पितृ बहुत जल्दी आप पे प्रसन्न होंगे, आपसे जो भी त्रुटि, जो भी गलती होती है उसको क्षमा करेंगे और आपका कार्य सिद्ध होगा। दूसरा जो उपाय है वो ये है, प्रत्येक संक्रांति, अमावस्या या रविवार के दिन सूर्य देव को ताम्र बर्तन में लाल चंदन, गंगा जल और शुद्ध जल मिलाकर ओम पितृभ्याय नमः मंत्र का उच्चारण करते हुए आपको सूर्य को अर्घ देना है। इस तरह से आप अगर मंत्र का उच्चारण करते हैं, सूर्य को अर्घ देते हैं तो भी आप पे पितृ जो है वो प्रसन्न होते हैं, पितृदोष से मुक्ति मिलती है। तो ये थे बहुत ही साधारण से पितृदोष मुक्ति के लिए अमावस्या के दिन किए जाने वाले उपाय। आप लोग को मेरे उपाय कैसे लगे इस बार अमावस्या पर जरूर करिएगा। अच्छे लगे हो तो अपने फ्रेंड्स वाले में शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलती है इस तरह के उपाय जानकारी के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे।